तो दोस्तों ये है आयशर साठ अड़तालीस प्रो, जिसका अभी इंजन यहाँ पे 250 हॉर्स पावर से बढ़ के यहाँ पे 300 हॉर्स पावर हो चुका है। जो इंजन इसमें पहले आता था उस 250 से 160 हॉर्स पावर का इंजन इस गाड़ी में आपको देखने को मिलता था, वो अभी 300 हॉर्स पावर का यहाँ पे हो चुका है। और इस गाड़ी के बारे में हम फुल रिव्यू आपको यहाँ पे देने वाले हैं और क्या क्या स्पेसिफिकेशन इस गाड़ी की रहने वाली है वो सब हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। क्या प्राइस रहने वाला है वो भी आपको इस वीडियो में यहाँ पे बताने वाले हैं। अगर दोस्तों आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों अगर बात करें सामने फ्रंट से, सबसे पहले अगर बात करें सामने विंडशील्ड से, तो यहाँ पे आपको विंडशील्ड सामने मिल जाती है। बड़े साइज की तीन वाइपर ब्लेड आपको यहाँ पे मिल जाते हैं और डबल हैंडल आपको दोनों तरफ यहाँ पे देखने को मिल जाता है। यहाँ पे अगर बात करें सामने यहाँ पे आयशर का लोगो आपको मिल जाता है, आयशर की बैजिंग आपको यहाँ पे मिल जाती है, प्रो साठ अड़तालीस XP यहाँ पे बैजिंग मिल जाती है। ये गाड़ी अभी आ रही है तीन सौ हॉर्स पावर के अंदर, जो कि पहले 260 हॉर्स पावर के अंदर ये गाड़ी आ रही थी। तो अभी फ्रंट फेशिया देखें तो फ्रंट फेशिया वही रहता है सामने का जो पहले रहता था, तो इसमें कोई चेंजेस आपको नहीं मिलने वाले। मिलने वाले सिर्फ आयशर के यहाँ पे इंजन में यहाँ पे चेंजेस यहाँ पे किए गए हैं। फ्रंट बम्पर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, डबल बम्पर आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। जो बम्पर आगे का जो लाइट बम्पर है वो डबल फेस में आपको मिलता है, यहाँ नीचे अलग और ऊपर का अलग यहाँ पे अलग मिलता है। तो अगर हेडलाइट की बात करें तो यहाँ पे आपको हेलोजन हेडलाइट दोनों मिल जाते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे पार्किंग लाइट मिल जाती है और साथ में यहाँ पे इंडिकेटर लाइट भी मिल जाता है। फॉग लाइट के लिए ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है और नीचे की यहाँ पे हैवी बम्पर आपको नीचे की तरफ यहाँ पे मिल जाता है। गाड़ी को टो करने के लिए हुक यहाँ पे मिल जाती है। और बात करें अगर यहाँ पे तो यहाँ पे आपको अगर आपको अपनी गाड़ी में कोई मिरर वगैरह ऊपर अपने जो विंडशील्ड है उसको साफ़ करना है तो यहाँ पे आप पैर रख के आसानी से यहाँ पे कर सकते हैं। हैंडल आपको दिए गए हैं वहाँ पे पकड़ने के लिए, अप्रॉक्सीमेटली मिरर आपको वहाँ पे मिल जाता है। आगे की तरफ जो तीन वाइपर ब्लेड है, क्या ये सही है? छोटे छोटे तीन वाइपर ब्लेड लगाए हैं, तो आप इस चीज़ के बारे में कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो दोस्तों अगर बात करें यहाँ पे साइड लुक की गाड़ी की, तो साइड लुक आप एक गाड़ी का एक बार देख सकते हैं, जो गाड़ी का साइड लुक है वो कैसा आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये स्लीपर कैबिन है। आप यहाँ पे एक चीज़ बताइए कि क्या ये आपको देखने में लगता है कि स्लीपर कैबिन है? क्योंकि एक बार आप देख सकते हैं इस गाड़ी के जो कैबिन की लंबाई है वो कहीं से भी नहीं लगती कि ये स्लीपर कैबिन है। बाकी गाड़ियों का इतना कैबिन ही डे कैबिन आता है जिसमें आपको पीछे की तरफ बिल्कुल भी नहीं कुछ मिलता, सिर्फ डे कैबिन ही इतना का आता है। तो ये कैबिन लंबाई में भी काफ़ी कम है और अंदर से चौड़ाई में भी काफ़ी कम ही देखने में लगता है। तो गाड़ी के कैबिन में काफ़ी कमियां रहती हैं। इस गाड़ी के इंजन में कोई कमी नहीं है, गाड़ी में कोई कमी नहीं है, सिर्फ अगर प्रॉब्लम है, अगर कस्टमर को प्रॉब्लम आती है तो वो आती है इसके कैबिन से। तो कैबिन आप यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी अगर बात करें गाड़ी कैबिन की तो यहाँ पे आयशर की बैजिंग आपको यहाँ पे मिल जाती है। यहाँ पे आपको 300 हॉर्स पावर की बैजिंग आपको यहाँ पे मिल जाती है, जो कि अभी इस गाड़ी में 300 हॉर्स पावर का इंजन आपको आने वाला है। यहाँ पे इंडिकेटर लाइट आप यहाँ पे देख सकते हैं, तीन फुट स्टेप आपको मिल जाते हैं गाड़ी के चढ़ने के लिए। साइड में आपको बम्पर मिल जाता है जो कि आपको प्लास्टिक का मिलता है, ना कि मेटल का मिलता है। अगर बस तो दोस्तों बात करें टायर साइज़ की, तो यहाँ पे आपको टायर साइज़ मिलता है टू नाइन्टी फाइव बटा नाइन्टी आर ट्वेंटी का टायर आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है। टोटल इसमें सोलह टायर आपको यहाँ पे देखना है। जी हाँ, सोलह चक्का गाड़ी है। और इसका यहाँ पे आफ्टर ट्रीटमेंट सिस्टम आपको यहाँ पे ड्राइवर साइड देखने को मिल जाता है। एयर इनटेक आप यहाँ पे देख सकते हैं पीछे की तरफ काफ़ी क्लोजली यहाँ पे लगी हुई है, तो एयर इनटेक आपको यहाँ पे देखने को पीछे मिल जाती है। 300 हॉर्स पावर का इंजन मिलता है, 1200 एनएम की टोक मिल जाती है। दोस्तों अगर क्लच प्लेट की बात करें तो इसमें आपको 430 एम एम डाई की क्लच प्लेट यहाँ पे देखने को मिल जाती है। गियर बॉक्स की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको नाइन स्पीड गियर बॉक्स मिलता है, जो कि मैनुअल आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। एक आपको क्रॉलर प्लस एट गियर आपको यहाँ पे मिलते हैं। साथ में कुल मिला के आपको इसमें नाइन गियर मिलते हैं, जिसमें से एक आपको क्रॉलर गियर मिलता है, एक आप बाकी आगे आठ गियर आपको जो है नॉर्मल मिलते हैं। तो दोस्तों जो आगे के व्हील हैं दोनों, जो स्टेरेबल व्हील है उन दोनों में आपको पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग आपको यहाँ पे आगे देखने को मिल जाते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। और दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पे बैक साइड पे, तो यहाँ पे आपको जो एड ब्लू टैंक है और जो डीजल टैंक है वो दोनों एक दूसरे में मर्ज मिलते हैं, यानी कि जो डीजल टैंक है ना उसी के अंदर यहाँ पे एड ब्लू टैंक में देखने को मिलता है। यहाँ पे देखते हैं यहीं पे इसको होल्ड किया गया है, यहाँ पे इसी के अंदर यहाँ पे इसको मोल्ड कर दिया गया ताकि जो गाड़ी का <laughs> डीजल टैंक है और जो एड ब्लू टैंक है वो दोनों एक साथ ही कर दिए गए हैं, दोनों को एक्स्ट्रा यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे नहीं रखा गया। तो दोस्तों अगर डीजल टैंक की बात करें तो यहाँ पे आपको 350 लीटर का डीजल टैंक मिल जाता है, एड ब्लू टैंक आपको 50 लीटर का मिल जाता है। तो दोस्तों इस गाड़ी की ग्रेडिबिलिटी की बात करें तो 22 परसेंट की ग्रेडिबिलिटी आपको इस गाड़ी में मिल जाती है। तो दोस्तों व्हील बेस की बात करें तो छः हज़ार आठ सौ एम एम का व्हील बेस आपको इस गाड़ी में मिल जाता है। दोस्तों जो रेयर सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पे आपको सेमी लिफ्टिकल स्लीपर सस्पेंशन आपको पीछे की तरफ मिल जाते हैं। टायर साइज आपको वही आपको जो मिलते हैं टू नाइन्टी फाइव बटा नाइन्टी आठ ट्वेंटी के टायर मिल जाते हैं। अपोलो के टायर आपको इस गाड़ी में देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों अगर गाड़ी के चैसी साइज की बात करें तो यहाँ पे हम पहुँच चुके हैं। यहाँ पे देखते हैं पीछे की तरफ चैसी साइज की अगर बात करें यहाँ पे तो ये आपको जो चैसी का साइज़ मिलता है वो आपको यहाँ पे जो चौड़ाई है इसकी ये छिहत्तर एम एम की चौड़ाई मिल जाती है और सात एम एम इस गाड़ी की जो चैसी है उसकी थिकनेस है। और इसकी जो फ्लैग लेंथ है ना उसकी अगर बात करें तो यहाँ से यहाँ तक इसको आपको अगर बात करें तो यहाँ पे 300 सौ एम एम की, तो यानी कि यह 300 सौ एम एम की यहाँ पे हाइट हो गई और छिहत्तर एम एम की चौड़ाई और सात एम एम की इस थिकनेस है इस गाड़ी के चैसिस की। अगर बात करें यहाँ पे पीछे बैक साइड के, अगर यहाँ पे तो दो डबल टेल लैंप आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, स्टॉपर आपको पीछे लगे हुए मिल जाते हैं, पांच आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर आपको मिल जाते हैं, दो कनेक्टर साइड, दो ड्राइवर साइड और एक आपको यहाँ पे सेंटर में। पीछे आपको नीचे बैक साइड के ऊपर आपको यहाँ पे एक बम्पर मिल जाता है, अराउंड बड़े साइज का बम्पर आपको पीछे भी मिल जाता है। अगर बात करें यहाँ पे तो यहाँ पे देखते हैं, तो दोस्तों यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे आपको कनेक्टर साइड के ऊपर यहाँ पे स्पेयर व्हील मिल जाता है। प्रेशर टंकी आपको यहाँ पे अंदर देख सकते हैं, जो सभी प्रेशर टंकी हैं वो अंदर यहाँ पे रखी गई हैं, चैसिस के अंदर यहाँ पे देख सकते हैं। दो प्रेशर टंकी वो आपको छोटी मिल जाती हैं, तीन आपको बड़ी प्रेशर टंकी यहाँ पे मिल जाती हैं। चैसिस की बात करें तो यहाँ पे काफ़ी हैवी यहाँ पे स्पोर्ट्स जो है लगा रखे हैं, काफ़ी हैवी स्पोर्ट्स आपको अलग अलग यहाँ पे मिल जाती हैं। यहाँ पे एक दो आपको यहाँ पे आगे भी ऐसे भी काफ़ी काफ़ी मजबूत जो चैसी है उसको किया गया यहाँ पे। अगर बात करें तो यहाँ पे आप एयर बैलून देख सकते हैं, सिंगल एयर बैलून के साथ आने वाली ये डबल टायर लिफ्ट एक्सल गाड़ी है यहाँ पे।
तो दोस्तों अगर गाड़ी अगर बा, बाकी गाड़ी की बात करें तो यहाँ पे आप देखते हैं, तो यहाँ पर भी गाड़ी की अगर बात करें तो यहाँ पे भी आप देखते हैं सभी स्पोर्ट्स वगैरह यहीं पे लगी है, वायरिंग अंदर सभी वायरिंग जो है अंदर है, यहाँ पे देख सकते हैं। प्रेशर टैंकी आपको एक छोटे साइज की यहाँ पे मिल जाती है। अगर बात करें यहाँ पे पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग आपको इस गाड़ी में मिलते हैं। बैटरी की बात करें तो यहाँ पे बारह बारह वोल्ट की दो बैटरी मिल जाती है, यानी कि चौबीस वोल्ट की बैटरी आप इस गाड़ी में मिल जाते हैं। यहाँ पे कूलेंट का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आप गाड़ी का कूलेंट वगैरह डालना वो डाल सकते हैं। लिफ्ट होने वाला ये कैबिन है, यानी कि गाड़ी का जो कैबिन है वो फिक्स नहीं है, यहाँ से आप लिफ्ट कर सकते हैं इस गाड़ी को, और गाड़ी का काम करना है तो कुछ करना वो आप यहाँ से आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर कैबिन की बात करें तो यहाँ पे आपको कैबिन में चढ़ने के लिए तीन फुट स्टेप आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। साइड की बात करें तो यहाँ पे ठीक ठाक मिलती है, कोई ज़्यादा इतनी अच्छी यहाँ पे क्वालिटी नहीं मिलती, ना ही यहाँ पे कोई बोतल होल्डर मिलता है, ना ही कुछ ऐसा, सिर्फ एक मैगजीन होल्डर है, बाकी आपको इसमें कुछ नहीं मिलता, क्योंकि कैबिन की कैबिन की जो चौड़ाई वो बहुत काफ़ी कम है, तो इसी वजह से यहाँ पे कोई बोतल होल्डर वगैरह नहीं मिलता आपको। मैनुअली यहाँ पे आपको यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैनुअली आपको जो साइड ग्लास है उसको ऊपर नीचे यहाँ पे कर सकते हैं। अगर गाड़ी के अंदर की बात करें तो यहाँ पे हम चलते हैं गाड़ी के अंदर। तो दोस्तों यह है गाड़ी का कैबिन, आप यहाँ पे देख सकते हैं Eicher pro 6048 का ये कैबिन है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं गियर बॉक्सेस का, यहाँ पे देखते हैं एक आपको क्रोलर, एक रिवर्स और आठ गियर आपको यहाँ पे फॉरवर्ड मिलते हैं जो कि आपको नॉर्मल रहते हैं। और अगर बात करें यहाँ पे फ्रंट की, यहाँ पे देख सकते हैं जो डैशबोर्ड है सामने का, सभी इंडिकेटर्स आपको यहाँ पे आगे के तो मिल जाते हैं। चार इंच की डिस्प्ले मिल जाती है, स्पीडोमीटर आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, यहाँ पे आरपीएम मीटर और यहाँ पे आपको किलोमीटर के जो मीटर है वो मिल जाता है, यहाँ पे आपको फ्यूल मीटर मिल जाता है, यहाँ पे आपको टेम्परेचर मीटर मिल जाता है, बाकी के सभी कंट्रोल्स आपको आगे की तरफ यहाँ पे मिल जाते हैं। स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो वही नॉर्मल वाला स्टीयरिंग मिलता है, कोई भी आपको इसमें चेंजेस नहीं देखने को मिलते। डैशबोर्ड अगर बात करें तो सामने का डैशबोर्ड आपको मिलता है, यहाँ पे देखते हैं काफ़ी बड़ा डैशबोर्ड आपको नहीं मिलता, छोटा सा आपको डैशबोर्ड मिलता है। इसको भी आपको बेहतर करने की, अगर आयशर की बात करें तो इसको बेहतर करना चाहिए, क्योंकि इस गाड़ी में और कोई कमी नहीं है, सिर्फ कैबिन में ही कमी है और गाड़ी में इसमें कोई कमी नहीं है। बेहतरीन गाड़ी है दोस्तों ये। और बात करें अगर यहाँ पे तो इसी के कंट्रोल्स आपको यहाँ मिल जाते हैं, ग्लो बॉक्स आपको यहाँ पे मिल जाता है और ग्लो ग्लो बॉक्स आपको यहाँ पे मिल जाता है। और यहाँ पे आपको तीन ब्लोअर आपको इस साइड मिल जाते हैं कनेक्टर साइड, और दो ब्लोअर आपको ड्राइवर साइड मिल जाते हैं। एसी के साथ आने वाली है ये गाड़ी दोस्तों। ड्राइवर अगर कनेक्टर साइड की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कनेक्टर साइड के ऊपर आपको एक सीट मिल जाती है। और बात करें अगर पीछे यहाँ पे बेड साइज की, तो बेड साइज छोटा रहता है क्योंकि उतना बड़ा साइज नहीं है और छोटा भी नहीं है, बहुत ज़्यादा ठीक ठाक है, इसको और बड़ा किया जा सकता है। तो अगर गाड़ी के कैबिन है जो, इसको अगर छः इंच ही अगर गाड़ी के कैबिन को बढ़ा दिया जाए उससे ही काफ़ी फैसिलिटी जो है आगे बढ़ जाती है। यहाँ पे पीछे अगर बैक साइड की बात करें तो यहाँ पे आपको एक विंडो मिल जाती है पीछे का रियर व्यू देखने के लिए। ऊपर अगर बात करें तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं, यहाँ पे आपको ऊपर काफ़ी अच्छी पैडिंग आपको यहाँ पे मिल जाती है। यहाँ पे लैंप मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको मैगजीन या पेपर वगैरह रखने के लिए होल्डर यहाँ पे मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको मिल जाता है एक सनवाइज़र।
कनेक्टर साइड नहीं मिलता, सिर्फ ड्राइवर साइड ही आपको मिलता है। छोटा सा एक मिरर मिल जाता है, यहाँ पे हैंडल मिल जाता है, साइड में आपको मिरर मिल जाते हैं डबल रियर व्यू के लिए। सीट बेल्ट, यहाँ पे आपको सीट बेल्ट साथ में मिल जाती है। जो सीट की क्वालिटी है वो भी अच्छी है, कोई उसमें एक दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों गाड़ी का जो कैबिन है वो काफ़ी अच्छा है, बुरा नहीं है। सिर्फ इसकी अगर गाड़ी की बात करें तो सिर्फ इसका एक डैशबोर्ड, सामने का जो गाड़ी का डैशबोर्ड है वो छोटा है, काफ़ी छोटा सा डैशबोर्ड आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। बहुत बड़ा डैशबोर्ड आपको नहीं देखने को मिलता, जैसे कि आपको भारत बेंज में या फिर महिंद्रा में जो मिलता है, जहाँ फिर आप बात कर लीजिए सिग्ना कैबिन में मिलता है, तो वो डैशबोर्ड काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं। लेकिन इस गाड़ी का जो कैबिन है वो छोटा देखने को मिलता है, गाड़ी के हिसाब से कैबिन जो है नहीं है, ये कैबिन काफ़ी छोटा देखने को मिलता है, इसीलिए इस गाड़ी में प्रॉब्लम है और कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर बात करें यहाँ पे सीट्स की क्वालिटी की तो वो काफ़ी अच्छी है। अप्रॉक्सीमेटली मिरर आपको यहाँ पे साइड में मिल रहा है, तो गाड़ी बहुत ही शानदार है दोस्तों।
तो दोस्तों इस गाड़ी की प्राइस की बात की जाए तो इसका एक्स शोरूम प्राइस जो है गाड़ी का वो तरतालीस लाख है इस समय। तो दोस्तों इस गाड़ी की अगर माइलेज की बात की जाए तो माइलेज ये गाड़ी ढाई से तीन के बीच में ये माइलेज दे देती है गाड़ी। तो दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। मिलते हैं ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।